हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल अपना ब्लॉग में। और आज मैं आपको बताऊंगा कि Groww app में intraday trading kaise kare सकते हैं। तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर मैंने Groww app open कर रखा है और टाटा स्टील पर हम intraday trading करेंगे। तो ये आप देख सकते हो, ये अभी जो है ग्यारह सौ चौंसठ रुपये का चल रहा है। तो मैं इसको आज सेल करूँगा। तो पहले टाइप आता है, टाइप में intraday करना है और मैंने क्वांटिटी दो ले ली है, तो दो क्वांटिटी में मैं सेल करूँगा इसको। तो अब मैं सेल कर रहा हूँ और मैंने ऑर्डर प्लेस कर दिया है ये। तो देख सकते हैं ये हमारा ऑर्डर आ चुका है। ये अभी हमारा प्लस में चल रहा है दो रुपये। और आप नीचे देख सकते हैं हमारे ऑर्डर को, यहाँ पर देख सकते हैं। अब मैं आपको इसमें STOP LOSS लगा कर दिखाऊंगा कि STOP LOSS और target कैसे लगा सकते हैं आप intraday में Groww app में। तो उसके लिए आपको एग्ज़िट पर क्लिक करना है। एग्ज़िट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर एडवांस ऑप्शन है, एडवांस पर क्लिक करके एस एल ऑर्डर पर क्लिक करना है और कंटिन्यू करना है। और उसके बाद आपको STOP LOSS डालना है। तो मैं इसमें ग्यारह सौ साठ है तो ग्यारह सौ सत्तर का STOP LOSS डाल देता हूँ इसमें और बाई कर लेता हूँ इसको। और ये हमारा STOP LOSS लग चुका है। तो आप नीचे देखेंगे कि STOP LOSS हमारा आ चुका है। अब मैं इसमें अपना target लगाऊंगा। target के लिए क्या करना है, हमें उसी पर क्लिक करना है और फिर से एग्जिट पर क्लिक करना है। और हमने क्वांटिटी दो डाल दी है और target में ले रहा हूँ पचपन रुपये का और यहाँ पर बाय कर लूँगा। तो जैसे ही हमारा नीचे आएगा तो हमारा target लग जाएगा। और मैं अब साठ रुपये कर लेता हूँ आपको दिखाने के लिए। तो मैंने साठ रुपये कर दिया है और जैसे कि सत्तर रुपये जाएगा तो अपना STOP LOSS हिट हो जाएगा और हमारा ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। तो देख सकते हो हमारे दोनों ऑर्डर लग चुके हैं। ऊपर अपना है target order order और नीचे है अपना STOP LOSS order.
अभी हमारा चार रुपये का माइनस चल रहा है। अभी ये तिरसठ हो चुका है, ग्यारह सौ तिरसठ चौंसठ हो चुका है। हमारा वैसे सत्तर रुपये का STOP LOSS लगा हुआ है इसमें, ग्यारह सौ सत्तर का। तो अभी मैं वीडियो को रोक कर आगे मैं दिखाऊंगा कि आगे हमारा क्या प्रोसेस रहता है इसमें, कि हमारा STOP LOSS हिट होता है या अपना target पहले हिट होता है। तो दोस्तों आप देख सकते हो टाटा स्टील को हमारा सत्रह रुपये का लॉस हुआ है, यानी कि हमारा STOP LOSS हिट हो चुका है। और इसमें आप देख सकते हो ये जो है अपना इकहत्तर रुपये तक गया है, ग्यारह सौ इकहत्तर तक। तो हमारा STOP LOSS पहले ही हिट हो चुका है। तो ये सबसे बढ़िया चीज़ है STOP LOSS लगाना, कि आपका नुकसान ज़्यादा नहीं होता है, एक लिमिट में ही रहता है। वैसे मैंने इसमें एक ऑप्शन ट्रेड भी ली थी, जो कि अपना देख सकते हो आप तेरह सौ कुछ तेरह सौ बहत्तर रुपये का अपना प्रॉफिट हुआ है। अगर आप ऑप्शन भी सीखना चाहते हैं कि Groww app में ऑप्शन ट्रेडिंग कैसे कर सकते हैं, तो अगर आप सीखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करिए और मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेके आऊँगा जिसमें कि आपको ऑप्शन ट्रेडिंग भी बताऊंगा किस तरीके से कर सकते हैं। और दोस्तों हमारी अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।